बुद्वार की सुबा होते ही जहां पाजबावली थाना शेत्र में एक युवक की चाकु से बात कर हत्या का मामला सामने आया था तो वही बुद्वार की रात ही एक हत्या की वार्दा को अंजाम दिया गया जिससे शहर में फिर एक बार बढ़ती हत्या की मामलों में संसरी फ मुझला के सर पर वार कर उससे मौत की खाट उता दिया क्या जानकारी के मतबिक मुरतक की शिनाकत शिल्पा मिश्राम के रूप में हुई है मुरतक के हाथ में सिध्धात नाम गुदा हुआ है नेलडो परिसर में कमपणी का निर्मान कारेच चल रहा है वहीं खाली प्लोट मे बुदवार रात आट बजे के दोरान स्थानिय नागरिकों को महीला की लाश दिखाई पड़ी। कड्रोल रूम से जानकारी मिलते ही M.I.D.C. पुलिस मौक्य पर पौची जहां आसपास महीला को पैचानने वाला कोई भी उस वक्त मौझूद नहीं था। पुलिस के अनुसा और महीला के सिर्पर सतूर जैसे हतियार से कई बार वार किये गए थे। पुलिस ने बंचनामा कर शफ को पोस्ट मौटम के लिए मेडिकल अस्पताल भेज दिया है। अध्या की बज़ा का पता लगाने में पुलिस फिलहाल जुट गई है। पुलिस ठाने M.I.D.C के अंदर निल्डो M.I.D.C के इरिया है। यहाँ पे कल दिनां 2-8-2-30 को शाम को 7 बज़े के लगबग पुलिस को इंफोर्मेशन मिली की एक महीले एक लेडी की बड़ी वहाँ पड़ी हुई है। वहाँ पे जाके हमने जब परतानी की तब पता चला की एक 30-35 साल की एक बहिला है जिसने हरे रंग की साड़ी बहिणी हैं। और उसको कोई धारदार हत्यार से उसको वहाँ पे मारा गाया था। और उसका नाम और पता अभी तक पता नहीं चला है। उसके हाथ पे सिद्धार नाम लिखा हुआ था। और ऐसे बड़ी मिलने के बाद पंचनामा करके हमने आधनिया थारूपी के खिलाब 302 IPC के तहर गुना दाखिल किया है। आगे का इन्विस्टिकेशन चाब लें।